Education Ka Adda channel में आप सब लोगों का स्वागत है। और आइए आज पंचतंत्र की एक हिंदी की कहानी हम पढ़ने जा रहे हैं जिसका शीर्षक है करे कोई भरे कोई। आइए देखते हैं यह मजेदार कहानी। किसी वृक्ष पर एक कौवा और बटेर का बसेरा था, यानी कौवा और बटेर एक वृक्ष पर रहते थे, बसेरा यानी घर था। एक बार पक्षियों को जानकारी मिली कि उनके राजा गरुड़ सागर के किनारे आने वाले हैं, इसलिए सभी पक्षी एकत्रित होकर उनके दर्शनार्थ सागर के किनारे की ओर चल पड़े। जानकारी मिली कि उनके राजा जो है गरुड़ सागर के किनारे आने वाले हैं, तो सभी पक्षी जो है उनके दर्शनार्थ यानी दर्शन करने के लिए एकत्रित हुए यानी जमा हुए। कौवा और बटेर भी गए, वो भी जो है चल पड़े। जिस रास्ते से वो दोनों जा रहे थे उसी रास्ते में उन्हें एक ग्वाला मिला। ग्वाला यानी जो दूध बेचता हो, गायों की रखवाली करता हो ग्वाला। उसके सिर पर दही का मटका था। कौवे ने ग्वाले के सिर पर दही का मटका देखा तो उसके मुंह में पानी भर आया। जब देखा कि वहां पर दही है तो कौवे के मुंह में पानी भर आया, उसको लालच हुई। वह दही खाने के लोभ में नीचे उतरा। लालच में वह जो है नीचे उतरा। कौवा यह भूल गया कि वह इस समय गरुड़ जी के दर्शन के लिए जा रहा है, भूल गया और दही खाने के लिए चल पड़ा। कौवा मटके पर बैठकर मजे से दही खाने लगा और देखो इस प्रकार जो है दही खाने लगा। ग्वाले को इस बात की भनक लग गई, लग चुकी थी, लेकिन चतुर कौवा तब तक न जाने कितनी बार उसके मटके से दही खा चुका था। ग्वाला जान गया कि कुछ न कुछ है, लेकिन जब तक उसको पता चलती वह जो है कई बार खा चुका था। वह दो चोंच मारता और उड़ जाता, एक दो बार खाता और उड़ जाता था। कौवे ऐसा उस कौवे ने कितनी ही बार किया, कई बार उसने ऐसा खाया। बटेर ने कौवे को ऐसा करते करने से मना भी किया। उसने मना किया बटेर ने कि अरे अरे मत करो, परंतु कौवा कहाँ मानने वाला था। वह अपने सामने किसी को बुद्धिमान समझता ही नहीं था। बटेर की बात को उसने नहीं मानी। ग्वाले ने कई बार चलते चलते हाथ उठाकर दही चोर कौवे को पकड़ने की चेष्टा की, कोशिश की कि मैं उसको पकड़ूं, मारूं, किंतु ग्वाला उसके लेकिन कौवा उसके हाथ नहीं आया। कौवा भाग जाता था। जब ग्वाला परेशान हो गया तो उसने दही का मटका सिर से उतार कर नीचे रख दिया। परेशान हो गया तो दही के मटके को जो सिर पर रखा चले आ रहा था, उसने एक जगह पर उसको उतार दिया। फिर वहीं एक और छिपकर बैठ गया और कौवे का इंतजार करने लगा। छिपकर बैठकर कौवे का इंतजार करने लगा ग्वाला। उसने देखा कि ऊपर वृक्ष पर कौवा और बटेर दोनों ही बैठे हैं। क्रोधित ग्वाले ने आओ देखा ना ताओ एक पत्थर उठाकर उन पर खींच मारा। अब जो है क्रोधित ग्वाला तो भड़क गया था, क्रोधित था, गुस्से में था। उसने आओ देखा ना ताओ यानी बिना सोचे समझे एक पत्थर उठाकर खींच मारा, जोर से दे मारा।
जैसे ही कौवे ने ग्वाले को पत्थर उठाते देखा, वह तो झट से उड़ गया। कौवा देख लिया कि ग्वाला पत्थर मार रहा है, उसने तो उड़, उड़ान भर ली, उड़ गया वो। मगर बेचारा बटेर उड़ न सका और उस पत्थर से, उस पत्थर, वह पत्थर जो है उसी को जा लगा। बटेर को जाकर लग गया वो पत्थर। पत्थर लगते ही बटेर के मुंह से एक दर्द भरी चीख निकली और वह धरती पर गिर पड़ा। बटेर जो है बेचारा चीखते हुए नीचे धरती पर गिर गया। अपने जीवन के अंतिम सांस लेते हुए बोला, पापी कौवे, तूने मुझे व्यर्थ ही मरवा डाला, मुझको तुमने मरवा डाला। इस प्रकार वह कहते हुए बटेर अंतिम सांस ली, मर गया वो। तो कहानी यहाँ पर समाप्त होती है, लेकिन सीख क्या हमको इस कहानी से मिलती है, आइए देखते हैं कि नीच व दुष्ट का संग सदा हानिकारक होता है। बुरे काम करने वालों की संगति हमेशा दुखद परिणाम देने वाला होता है। अतः कुसंग से यथासंभव बचना चाहिए, बुरी संगति से हमको बचना चाहिए। कौवे की करतूत का फल उसके साथ ही बटेर को भुगतना पड़ा, जबकि उसे प्रा-, प्रारंभ से ही कौवे की कुचेष्टा को देखकर उसे किनारा कर लेना चाहिए था। जबकि बटेर को क्या कर लेना चाहिए था कि जब बटेर ने देखा कि यह जो है भूल गया, हम जहां जा रहे हैं वहां नहीं जा रहा है और उल्टा जो है चोरी कर रहा है, उस समय बटेर को कौवे का साथ छोड़ देना था। लेकिन उसने कौवे का साथ नहीं छोड़ा और अंत में बुरी संगति का फल जो है उसको चखना पड़ा और अपना प्राणों की आहुति उसको देनी पड़ी। इसलिए बच्चों, हमको बुरी संगति से बचकर रहना चाहिए। ये कहानी से हमको सीख मिलती है। यदि कहानी आपको पसंद आया हो जरूर लाइक करें, शेयर करें और जिन लोगों ने अब तक हमारे चैनल Education Ka Adda को सब्सक्राइब नहीं किया है सब्सक्राइब जरूर कर लें, बेल आइकन को दबा लें जिससे हमारे अगले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके और आप उसको देख सकें। धन्यवाद।